नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। सोमवार के दिन भगवान शिव की आराधना करने से जीवन के सारे कष्ट ही मिट जाते हैं। चाहे वो कैसे भी कष्ट हो, जीवन की कैसी भी परेशानी हो, बाधाएं हो, उनसे आप बाहर आ जाते हैं। शिव जी की आराधना करने वाले को कभी भी जीवन में कोई भी ग्रह बाधा परेशान कर ही नहीं सकता। शिव जी पर तमाम तरीके के चीज़ें, वस्तुएं अर्पित की जाती हैं ताकि आपके जीवन के परेशानियों को दूर आप कर सकें। जब संसार को बचाने के लिए शिव जी ने विष पिया था, तब विष जो पीने के बाद उनके कंठ में विष उन्होंने रख लिया था, तब यहाँ पर उनके कंठ में असीम जलन पूरे शरीर में हो रहा था। और यहाँ पर समुद्र मंथन की कथा में भी ये बात आती है, विष्णु पुराण भागवत पुराण में भी वर्णित है कि समुद्र मंथन के दौरान जब संसार को बचाने के लिए भगवान शिव ने विष पी लिया था तो उनका पूरा कंठ ही नीला हो गया था। और इस विष के प्रभाव से शिव और उनकी जटा में बैठी देवी गंगा पर भी जब ये प्रभाव पड़ने लगा, ऐसे में समस्त देवी देवताओं ने शिव जी को दूध ग्रहण करने का आग्रह किया और जैसे ही शिव जी ने दूध ग्रहण किया तो उनके शरीर में विष का असर कम होने लगा। हालांकि उनका कंठ हमेशा के लिए नीला हो गया और उन्हें एक नया नाम नीलकंठ मिल गया और तब से शिवजी पर दूध अर्पित करने की परंपरा चली आ रही है। लेकिन क्या आपको पता है, शिवलिंग पर तमाम वस्तुएं अर्पित करने के साथ अगर आप दूध अर्पित करते हैं तो क्या होता है? देखिए, शिवलिंग पर दूध जो चंद्रमा से संबंध रखता है और दूध को धर्म के और मन पर प्रभाव के दृष्टिकोण से सात्विक माना जाता है और गाय का दूध सबसे ज़्यादा पवित्र होता है। इसलिए शिवजी को अगर आप रुद्राभिषेक करते हैं तो दूध से कीजिए, आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी हो जाएगी। वैसे आप कुछ और नहीं भी करें तो आप जल में थोड़ा सा दूध मिलाकर नमः शिवाय का अनवरत जप करते हुए शिवलिंग पर अर्पित कर दें। ऐसा करने से जीवन के कष्ट कम होते हैं। अगर आपको भी मानसिक तनाव रहता हो तब सोमवार के दिन आप नहाने के पानी में एक चम्मच दूध डालकर नहाएं, आपकी चिंताएं धीरे-धीरे कम होने लगेगी। आपने एक कहावत सुनी होगी, दूधो नहाओ पुतो फलो। इसका मतलब यही होता है कि अगर नहाने के पानी में दो चार बूंद भी दूध डाल दिए जाएं तो जीवन की सारी परेशानियां समाप्त हो जाती है। तो दूध के प्रयोग से कैसे दरिद्रता दूर करेंगे? देखिए, इस सोमवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। रात में सोने के पहले एक पात्र में दूध ले लें। अब उसमें एक चांदी का सिक्का और थोड़ा सा शहद डाल दें। अब इसको याद रखिए, सोमवार की रात, वैसे आप पूरे में साल में कभी भी सोमवार की रात में कर सकते हैं। अब जब आप इसको डाल दें तब इसको आप चंद्रमा की रोशनी में रखें।
अब आप अपने घर के मंदिर में शिव जी के सामने बैठकर एक मंत्र है, उसका जप कीजिए। ओम दारिद्र्य दुख दहनाय नमः शिवाय, ओम दारिद्र्य दुख दहनाय नमः शिवाय। इसके बाद मंत्र जप करने के बाद इस दूध को प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से जीवन के दरिद्रता रूपी परेशानी समाप्त हो जाती है। अगर आप कर्जों से परेशान हैं, जीवन में समस्याएं एक के बाद एक परेशान करें, धन की समस्या बहुत ज़्यादा है, तब एक बार बटकेश्वर महादेव के शरण में आ जाएं। कर्जों से की समस्या से, धन की परेशानी से आसानी से आप बाहर निकल आएंगे। सबसे पहली बात तो बट का वृक्ष यानी बरगद का पेड़ आपके घर के आसपास है तो वहीं पर आपको जाना होगा। सोमवार के दिन ये प्रयोग करना है, लगातार तीन सोमवार करना है। एक लोटा जल में एक चुटकी पिसा हुआ चावल, एक चुटकी हल्दी लेकर आप किसी भी बरगद के पेड़ के नीचे चले जाएं और वहां पर जल अर्पित करें और बटकेश्वर महादेव को प्रणाम करें। यानी जल अर्पित करना है जड़ में, लेकिन प्रणाम करना है बटकेश्वर महादेव को। इसके बाद थोड़ा सा जड़ उससे वहां पर से पेड़ से तोड़ कर ले आएं। अब इस जड़ को आप लाल धागे के सहारे बांधकर अपने पॉकेट में रख लें, पर्स में रख लें, अपने बैग में रख लें, या आप चाहें तो अपने व्यवसाय स्थल पर रख लें, आप चाहें तो गले या बाह में धारण कर सकते हैं। धन की मुश्किलें भी दूर होगी, कर्जों की समस्या से मुक्ति मिल जाएगी। तीन सोमवार लगातार कीजिएगा, फिर देखिएगा जीवन में कैसे बदलाव होता है, कैसे आप धीरे धीरे आपके पास धन आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसी में सफलता मिलने लगती है। चारों दिशाओं से जैसे लगेगा दैव योग हो रहा है, देवताओं की कृपा बरस रही है, कोई दिव्य शक्ति आपकी सुरक्षा कर रही है, आपको राह बता रही है। शिवलिंग पर आप एक मुट्ठी चावल जरूर अर्पित कीजिएगा। वैसे तो चावल के एक भी दाने अगर रोज शिवलिंग पर अर्पित करें तो जीवन में कभी अन्न धन वस्त्र की कमी नहीं होती है। और लौंग अर्पित करने से राहु केतु शांत हो जाता है, तो जरूर अर्पित। तो ये तो थी धन की मुश्किलें दूर करने के लिए और कर्जों से मुक्ति पाने के प्रयोग। इस महीने में तमाम समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो जीवन में कितना भी कष्ट हो, अगर शिवजी के शरण में आ जाए तो आपको कष्ट आप तक आने से पहले ही शिवजी से होकर गुजरना पड़ता है। इस बात को हमेशा ही याद रखिएगा। आइए अब जानते हैं एक छोटा सा प्रयोग जो जीवन के सारे कष्टों को हर लेगा, दूर कर देगा। कई बार क्या होता है, शत्रु बहुत परेशान करते हैं, आप हार चुके होते हैं कि क्या करें, कैसे भगवान हम इस परेशानी से बाहर निकलें, कैसे हम तमाम बंधनों से मुक्त हो जाएं।
इस मोह माया जाल में हम इस कदर फंस जाते हैं कि कभी-कभी बहुत ज़्यादा उलझनें होती हैं, समझ में नहीं आता कौन अपना है कौन पराया, क्योंकि हर कोई हर किसी के साथ गेम खेल रहा होता है। लेकिन फिर भी हम उन्हीं रिश्तों को निभाना जानते हैं क्योंकि हमारी परंपरा ही ऐसी है। तो चलिए अब हम जानते हैं सिंपल तरीके से कैसे दुश्मनों से मुक्ति पाएं। देखिए, आप किसी भी सोमवार को ये उपाय कर सकते हैं। आपको चाहिए होगा ग्यारह काली मिर्च और थोड़ा सा कच्चा दूध। तो काली मिर्च को कूट कर उसका पाउडर बना लें, कच्चा दूध में मिलाकर इसको शिवलिंग पर अर्पित कर दें। ऐसा करने से शत्रु विरोधी शांत हो जाते हैं। ये प्रयोग तीन सोमवार लगातार कीजिएगा। तो चलिए अब जानते हैं कि शिवजी पर अपनी मन्नत को पूरी करने के लिए आप क्या अर्पित करें। तो सबसे पहली बात देखिए, जब आप शिवजी पर चावल अर्पित करते हैं, यानी याद रखिएगा टूटा हुआ चावल ना हो, कर्जों से मुक्ति मिलती है। और चावल से, पके हुए चावल से शिवलिंग का श्रृंगार करें तो मंगल दोष दूर होता है। जौ अर्पित करने से घर में सुख शांति रहती है, तो शिवलिंग पर आप जौ अर्पित कर सकते हैं। और फिर देखिए, अरहर की दाल भी अर्पित की जाती है। माना जाता है कि अगर शिवलिंग पर आप अरहर की दाल या अरहर के पत्ते अर्पित करें तो धन और ऐश्वर्य की कमी जीवन में कभी नहीं होती, दिन ब दिन बढ़ता ही चला जाता है। और अगर मूंग की दाल अर्पित करें या हरा मूंग अर्पित करें तो ऐसा करने से बुध आपका बेहतर होता है और आपके सभी कार्य जल्दी जल्दी पूरे होते हैं। शहद अर्पित करें तो शत्रु विरोधी शांत होते हैं। अगर चीनी अर्पित करें तो जीवन के दुखों का नाश होता है, दरिद्रता समाप्त होती है। काला तिल अर्पित करें तो घर में पारिवारिक कलह कलेश दूर हो जाती है, शनिदेव की बाधाएं शांत होती है और जनेऊ अर्पित करने से हर कार्य में सफलता मिलती है। ये तो थी शिवजी को प्रसन्न करने का सिंपल सा प्रयोग जो आप किसी भी सोमवार के दिन कर सकते हैं और आपको इसके रिजल्ट हाथों हाथ मिलेंगे। जीवन के तमाम कष्टों से बाहर निकलने के लिए आप शिव जी के शरण में ही आइए, क्योंकि भगवान शिव को अजन्मा अविनाशी माना गया है और भगवान शिव सभी देवताओं से अलग मंदिर में शिवलिंग के रूप में पाए जाते हैं। और इसीलिए जब भी आप उनकी आरती करें शिव जी की, तो एक, पाँच, सात, ग्यारह या इक्कीस बातियाँ रखकर ही आरती करें, या आप चाहें तो कपूर से भी आरती कर सकते हैं। जब भी शिव जी की आरती करें, ओम की आकृति बनाकर ही आरती करें। ऐसा करने से जीवन के कष्ट कम होते हैं, सुख शांति बढ़ती है। शिव जी की पूजा में दक्षिणा जरूर अर्पित किए जाते हैं। दक्षिणा में कैसे करेंगे अर्पित? एक पान का पत्ता लेंगे, उसके ऊपर सुपारी, सिक्का, लौंग, इलायची, थोड़ी थोड़ी सी मीठी वस्तु लेकर आप शिव जी के पास सबसे अंत में पूजा करने के बाद रखने के बाद आरती करना है।
और जब शिव जी की पूजा हो जाए तब नंदी की कान में अपनी मनोकामना जरूर कहिएगा। और अगर दुश्मन ज़्यादा परेशान करे तो लाल गुड़हल के पुष्प भी अर्पित करने का विधान है शिव जी को। एक बात याद रखिएगा, शाम के वक्त जो भी व्यक्ति शिव जी के मंदिर में दिया जलाता है उसके जीवन में कभी अंधेरा हो ही नहीं सकता। इसलिए कोशिश करें कि आप शाम के वक्त पास के शिव जी के मंदिर में दिया जरूर जलाएं। हर
हर कष्ट दूर करेंगे भगवान शिव। लेकिन शिव मंदिर से क्या लेकर आएंगे? देखिए, पहली बात तो शिव जी के मंदिर में जब आप पूजा करने जाते हैं तो बहुत सारे आप प्रयोग भी कर सकते हैं। जैसे कि संतान की चाहत है तो आप आक, जो आंकड़े का पुष्प होता है, उस पौधे का थोड़ा सा जड़ शिव जी के शिवलिंग के ऊपर आप अर्पित कर दें और इसको लाकर जो महिला संतान प्राप्ति चाहती है वो अपने कमर में धारण करे, तीन महीने के अंदर संतान प्राप्ति होती है। दूसरा, आप इस जड़ को जो महिला है वो अपने बेडरूम में भी रख सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, शिव जी के मंदिर से जब आप जाते हैं तो शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं, पंचामृत अर्पित करते हैं, तो वहाँ से थोड़ा सा नीर अपने लोटे में लेकर आइए। खाली लोटा कभी भी मंदिर से लेकर ना आए, इस बात का ध्यान रखिए। चाहे आप किसी भी भगवान की पूजा करने जाते हैं पर लोटा खाली मत लाइए। लोटे में शिव जी के मंदिर से थोड़ा सा नीर उठाकर जो आपने जल अर्पित किया है तो जलहरी से वहाँ पर आता है ना नीचे, वहीं पर से आप हाथ से उठाकर थोड़ा सा उसमें ले लें, लेकर आइए और घर में सबको प्रसाद दीजिए। थोड़ा थोड़ा सबको ही प्रसाद लगा मुंह में लगाएं और थोड़ा सा जो नीर है उसको आप किसी पात्र में पानी ले लें और दो चार बूंद उस नीर के उसमें टपका कर पूरे घर में छिड़काव करें। यकीन मानिए शिव जी की कृपा बरसेगी। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद। हम फिर
धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे। प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट करें।